बताते हैं देश में क्या है कोरोना का स्टेटस। देश में लगातार कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं और कहीं ना कहीं अब इसमें लगाम भी देखने को मिल रही है। एक दिन में सामने आए हैं अठारह नए केस, तो वहीं 24 घंटे में दो सौ छप्पन लोगों की मौत हो चुकी है। कुल संक्रमितों का आंकड़ा निन्यानवे लाख इक्यावन हजार बहत्तर पर पहुंच गया। तो वहीं देश में अब तीन लाख चौदह हजार आठ सौ इकतीस केस एक्टिव हैं। ये जो आंकड़ा है वो देश का आंकड़ा है और आपको बताएं कि देश में लगातार जो कोरोना के आंकड़े हैं वो बढ़ रहे हैं। अब पिछले दो दिन की अगर मैं बात करूं तो पिछले दो दिन में जरूर धीरे-धीरे लगाम देखने को मिल रही है, लेकिन एकाएक जब ये मामले बढ़ते हैं तो ये चिंतनीय विषय हो जाता है कि आखिरकार ये मामलों की संख्या इतनी ज्यादा क्यों बढ़ रही है, क्योंकि सरकार लगातार पुख्ता व्यवस्था होने की बातें करती है तो लापरवाही कहाँ हो रही है, चूक कहाँ हो रही है। बहरहाल ये देश का आंकड़ा जो हम आपको बता रहे हैं, देश में टोटल एक्टिव केसों की संख्या अब तीन लाख के पार है। देश में धीरे-धीरे कोरोना के जो आंकड़े हैं वो बढ़ रहे हैं। एक दिन में अठारह हजार एक सौ चौसठ नए केस जो सामने आए हैं, चौबीस घंटे में आंकड़ा बढ़ा है। तो वहीं आइए आपको बताते हैं पंजाब में क्या है कोरोना स्टेटस। पंजाब में एक दिन में सामने आए हैं कोरोना के तीन सौ छत्तीस नए केस, तो वहीं प्रदेश में कोरोना के छह हजार दो सौ इकतालीस केसेस सामने आए हैं। एक्टिव केसेस की संख्या लगातार बढ़ रही है। तो वहीं आपको बताएं कि कोरोना में जो मरने वालों की संख्या है वो पांच हजार एक सौ पैंतीस पर हो चुकी है। तो वहीं अब तक एक लाख पचास हजार मरीज हुए हैं रिकवर। कोरोना के आंकड़े एक लाख इकसठ हजार के पार जा चुके हैं। ये आंकड़ा जो है वो पंजाब का हम आपको बता रहे हैं। पंजाब में एक दिन में सामने आए हैं कोरोना के तीन सौ छत्तीस नए केस, छह हजार दो सौ इकतालीस केसेस एक्टिव हैं। तो वहीं मरने वालों की संख्या अब पांच हजार एक सौ पैंतीस पर पहुंच गई है। ये कोरोना के आंकड़े जो हम आपको बता रहे हैं, कोरोना का आंकड़ा अब लगातार बढ़ रहा है और टोटल एक्टिव केस की संख्या अब दिन प्रतिदिन बढ़ रही है। टोटल एक्टिव केस जो सामने आए हैं पिछले एक दिन में वो दो सौ छत-, तीन सौ छत्तीस बताए जा रहे हैं। तो वहीं छह हजार दो सौ इकतालीस टोटल एक्टिव केस, पांच हजार एक सौ पैंतीस लोगों की मौत हो चुकी है। तो पंजाब में कोरोना से लगातार जो मौतें हैं वो सामने आ रही हैं और इससे स्थानीय प्रशासन की भी अब नींदें उड़ी हुई हैं, क्योंकि स्थानीय प्रशासन लगातार कोशिशों में जुटा है किसी भी तरह इस कोरोना की महामारी पर रोकथाम लगाई जाए, लापरवाही ना बरती जाए, लेकिन फिर भी लापरवाही के जो मामले हैं वो सामने आते हैं और लापरवाही से ही कोरोना के जो आंकड़े हैं वो लगातार तब्दीली की ओर, लगातार बढ़ोतरी की ओर। अब तक एक लाख पचास हजार से ज्यादा मरीज रिकवर हो चुके हैं, लेकिन बावजूद इसके ये आंकड़ा अभी भी एक लाख के पार है, जो चिंतनीय विषय फिलहाल सभी के लिए बना हुआ है। 24 घंटे में 336 एक्टिव केस के बाद स्थानीय प्रशासन में भी डर का माहौल, अस्पताल प्रबंधन में भी डर का माहौल, स्थानीय लोगों में भी डर का माहौल, क्योंकि रोजमर्रा की जिंदगियां प्रभावित होने लगी हैं। तो ये नया आंकड़ा हम आपको पंजाब का बता रहे हैं और पंजाब में ये आंकड़ा हर दो घंटे में तब्दील हो रहा है। हर दो घंटे में ये जो आंकड़ा है वो बदलता है, फिर चाहे वो मैं देश की बात करूं या सिर्फ सिर्फ पंजाब की बात करूं, क्योंकि देश में भी जो आंकड़ा है वो हर दो घंटे में तब्दील हो रहा है। तो वहीं अगर मैं प्रदेश की बात करूं तो प्रदेश में भी आंकड़ा हर दो से तीन घंटे में तब्दील होता है।